भगवान स्रीमन नारेंड से हमारी वम्ष परंपरा और गुरु परंपरा प्रारंब होती है। भगवत पाद आधिशंक्राचार महाभाग दसमे स्थान पर सिद्ध होते हैं। स्रीमन नारेंड की निष्ठी से विचार करें तो एक अरव स्थान वे करोर उन्तीस लाक उन्चाष हैं। भग्वत पाद आध प्रशिक्षन प्राप्त है कि देश-काल-परष्चिती को देखते हुए धर्म का निर्णे लेना चाहिए और मैं एक संकेत करना चाहता हूँ कि लोब भय कोरी भावुकता अव्यक के वसीभूत होकर हम एक वाक भी नहीं बोलते हैं कि नहीं आस्तिक महान भाव की यह भावना हो सकती है कि अगर इस विभीशिका की दसा मेरत यात्रा की स्विकृति दी जाए तो स्री जगन्ना जी उन्हें शमा नहीं करेंगे लेकिन प्रशस्त परमपरा का विलोप होने पर क्या शमा कर देंगा जगन्ना जी इस पर विचार करना चाहिए ऐसी स्थिति में प्राप्त विभीशिका को देखते हुए और शाहत सम्मत प्राचिन प्रथा को देखते हुए निर्णे की आवस्यक्ता थी मैं एक संकेत कर देना चाहता हुँ कि भगवत पाद आज शंक्रयाचार महाभाग का प्रादुर्भाव प्रामानी कृति से जब हुआ तब विश्व में कोई क्रिश्चियन तंत्र, मुस्लिम तंत्र, पार्सी तंत्र आदी नहीं था एक बटाचार विश्व एक संक्रयाचार के अधिकार क्षेतर में आता था आज भी श्रिजगरनात मंदिर तो पुरी पिट के संक्रयाचार के ही साक्षाक खेतर में है धार्मिक और आध्यात्मिक विश्यम के नियाधिश तो हम लोग माने ही जाते हैं परमपरा से और मानुचितम नियाले के अनुसार भी ऐसी श्थिति में न्यायाले का भी अधायत होता है कि धार्मिक आध्यात्मिक्षेत्र में हम लोगों से परामर्स ही नहीं मार्गदर्सन लिया जाए मैंने जो संकेत किया था मानुचितम न्यायाले ने जो शुद्ध भावना का परिचे देकर प्राप्त विविश्का से बचने के लिए निर्णे लिया है उसमें भावना पर आक्षेप नहीं करता लेकिन सूज बूज तो परियाप्त नहीं है इसलिए कोई व्यक्तित्व का प्रस्ण उठा करके विवेक का समाध्दर करते हुए मानुचितम ने आये लेकिन याधिस जो मेरे लाडले प्यारे हैं उन्हें मैं एक अनुरोज करता हूँ कि वे प्रशास्त डंग से निर्णाई प्रदान करने का मार्ग प्रशास्त करें ना रहन ना रहन